देश की राजधानी दिल्ली लापरवाही और पैसों का खेल यहां भी खुलियाम देखने को मिला और इस पर बहुत हैरानी होती है क्योंकि वियोस्था को रेगुलेट करने की सारी जो टॉप मेशिनरी है यहीं बैठती है जब देश की किसी कोने में होता है तो आप कहते हैं कि तो बहुत दूर जराज का मामला है लेकि जब राजधानी में होता है देश की राजधानी में तो फिर लगता है कि नहीं यह सिस्टम पंग हुए है यह सिस्टम अपाईज है यह सिस्टम सर्फ ताकत से चलता है चाहे पै कोई भी पैसे वाला आपने हिसाब से चीजों को मैनेज कर ले जाता है कोई कुछ नहीं करता है जब कोई बड़ा हाथसा हो जाता है तब सारे विवाग खड़ा उठते हैं एक दूसरे पर टोपी ट्रांसफर करना शुरू कर देते हैं जबके सचाई यह यह कि पैसों के स्केल में सब सब के सब मलाइक काटते रहते हैं दिल्ली के विवेक विहार में एक चाईल होस्पिटल में शनिवार को जैने कि 25 मई की रात आग लग जाती हाथसे में साथ नौजात जो हाल में पैदा हुए थे उनकी मौत हो गए उस वक्त अस्पिताल में बारह बच्चे आड़ म तीन लड़कियां 25 दिन के एक बच्चे को छोड़ कर दूसरे सभी बच्चे 15 दिन यह उससे कम के थे अब आप लापरवाही का आलम देखिए दो मंजिला बिल्डिंग के फर्स फ्रोर पर निउबॉर्ण बेवी केर सेंटर चल रहा था बेवी केर सेंटर के नीचे ग्राउ पर इलीगल तरीके से आक्सिजन सिलिंडर रिफीलिंग का काम चलता था अब वैद आक्सिजन सिलिंडर को भरने का काम कितना खतरनाक है आपको बताने के जरूरत नहीं है कभी भी बलास्त हो सकता है लेकिन उपर बच्चे हैं आग लग सकते हैं दमाका हो सकता है जान ले व आपका सारा काम उर्ता हुआ चलेगा रिश्वत्प कार किये आपका बिजनस हवाई जहाज का ऐसे काम में कभी भी हाथसा हो जाता है जैसा यहां था कभी सेंडर ब्लास का खत्रा रहता है फिर भी यह चल रहा था और अप्ताल के ठीक नीच आपको क्या लगता है कि किसी को द होता है पूछतास के लिए संबंदित विवाग के अधिकारी कर्मचारी पहुचे जरूर है पैसा मिलते ही सब शांत हो जाता है अब जाच में सब सामदें आ रहा है क्या आ रहा है अब सुनिए आपको यह जानकर हैरानी होगी कि जिस बेबी कियर हॉस्टल में आग लगी उ अज़ाम था और नाहीं इमर्जंसी के वक्त बाहर निकलने का कोई दूसरा रास था और तो और अस्पिताल में कॉंपिटेंट डॉक्टर्स जो होने चाहिए थे नहीं थे कौन से थे यह सब आरवेद वाले थे बीये चेमिस यानि कि बच्चों की जान से भायानक खिलवार पहले से चल रहा था अचंबे की बात यह है कि इनकी घंगोर लापरवाहियों के बावजूद यह स्पिताल चल रहा था अब जाकर दिल्ली सरकार जागी है मस्टेट जांच के आदेश दिये गए यह आग जो आप स्ट्रीन पर देख रहे हैं आप देखेगा इस बिल्डिंग के बाहर एक लोहे की सेड़ी जाती है पहले माले पर अस्पिताल में जाने का रास्ता सिर्फ वही एक सेड़ी है आप समझें यह तस्वीर आप देखी और उस सेड़ी में आग लग गए ब्लास हुआ ब्लास होने के बाद एक सिलिंडर जो है वो उपर की तरफ गया और उसमें आग लगी और फिर उपर जलने लगा तो सेड़ी जो थी उसके जाने का रास्ता बंद हो गया उपर के माले में बच्चे साथ के साथ मारे गए लेकिन जिन परिवारों ने अपने मासूम बच्चे खो दिये हैं अब चाहे जो भी कर लें आप जितने मुकदमे कर लें डॉक्टरों को अपने ग्रिफतार कर लिया है सजाएं हो जाएंगी और पता नहीं इस तरह के कितने और अस्पताल इ अब भी और हाथ से कर इंतजार कर रहे होंगे लेकिन परिवार वालों ने जो अपना खोया है उसकी भरपाई होगी क्या बेबी केर अस्पताल के मालिक उसका नाम है डॉक्टर नवीन किच्ची और डॉक्टर आकाश जो हाँ डूटी पर था दोनों को गरिफ्तार कर लिया गया है इस केस में भी हर दिन नए नए खुलासे हो रहे है इसमें सुरुवाती तोर पे हमने आग लगने की एक मलोदूर गटना के इसाब से इसको मुकदमा किया धारा 336 304 ए आई पीसी में बा पारी इसकी ऑस्पिटल का रजिस्ट्रेशन परमिशन उनको चेक किया तो पता चला कि ऑस्पिटल की जो एनोसी है वो भी 31 मार्च को खत्म हो गी थी और ऑस्पिटल को पास बैड तक की परमिशन थी लेकिन उन्होंने दस से जादा बैड उसमें लगाए हो थे 12 तेरा के आ अंचालक है डोक्टर नवीन खींची जो वेस्ट देली में उनका एड्रेस है घर का और वो उनको उनको अमने अप्रिहंड किया इसमें इसके अलावा में पता चला कि उन्होंने तीन बी-एमस डोक्टर भी इसमें रखे हुए थे तो उसमें से एक डोक्टर जोन डूटी भी थे डोक्टर आकास उनको भी हमने अप्रिहंड किया है Bachelor of Ayurvedic Medicine and Surgery B.E.E.M.S ये सब लोग बच्चों की देखभाल कर रहे थे ऐसे चलता है घर वालों को लगता है कि डोक्टर है मोटी फीस है पैसा पूरा वसूलते है लेकिन जान से खेलते है